Resident Evil 2 Mobile, UGW Close Beta, Division Mobile Delay, BGMI Ban और भी बहुत सारी न्यूज के साथ स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। Resident Evil 2 remake mobile में अभी भी आ सकता है, अभी तक इस पर कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन तो नहीं आई है, बट साज ने एक ट्वीट में बताया कि नेटिव इस गेम को डेवलप कर रहे हैं। The Resident Evil 2 remake अभी भी कैंसिल हो गया है या डेवलपमेंट में है, इस पर कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं है। हमारी नेक्स्ट न्यूज है UGW Close Beta की तरफ से। माइम स्टूडियो ने कुछ महीने पहले UGW के क्लोज बीटा के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट किए थे एंड जो लोग भी सेलेक्ट हुआ है अब उन्हें कंफर्मेशन मेल भी पहुंच गए होंगे। वो लोग गेम को 12 मार्च से अपने मोबाइल डिवाइसेस में 6 से 9 पीएम तक खेल पाएंगे। अभी तो इस प्ले टेस्ट में सिक्स जीबी प्लस रैम वाले प्लेयर्स ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं, बट फ्यूचर में टीम ने बोला है कि वो और भी प्ले टेस्ट ऑर्गेनाइज करेंगे और गेम को ऑप्टिमाइज के साथ साथ लो एंड डिवाइस वाले प्लेयर्स भी क्लोज बीटा प्ले टेस्ट में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। एंड यहाँ एक बैड न्यूज आ रही है, द डिवीजन मोबाइल गेम का रिलीज फिर से डिले हो गया है। कुछ दिन पहले ऐप स्टोर में शो हो रहा था कि इसकी एक्सपेक्टेड रिलीज डेट 31 मार्च है, बट अब वो चेंज होकर दिसंबर 24 हो गई है। और इस पे डिवीजन मोबाइल का कहना है कि ऐप स्टोर में शो की गई डेट हमारी टारगेट कंफर्म लॉन्च डेट नहीं होती है। टीम का कहना है कि वो गेम के इसलिए डिले कर रही है क्योंकि अभी गेम में और भी इंप्रूवमेंट होना बाकी है और वो प्लेयर्स को एक पॉलिश गेम डिलीवर करना चाहते हैं। I know मैं इस गेम को कुछ ज्यादा ही एंडोर्स करता हूँ, बट भाई जिस गेम का मुझे खुद जेनुअनली इंतजार है ना, उसकी बात करते नहीं थकता हूँ मैं। बीजीएमआई को मई 2023 में अनबैन किया गया था, लेकिन अब फिर से बैन होने के चांसेस है क्योंकि बीजीएमआई के बारे में एक रिपोर्ट आई है जिसमें यह बताया गया है कि भारत सरकार के साइबर सिक्योरिटी डिवीजन ने बीजीएमआई को बंद करने की एडवाइस दी है। रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बीजीएमआई से रिलेटेड कुछ क्रिमिनल एक्टिविटीज ने अथॉरिटी को वार्न किया है। डेटा कलेक्शन और सिक्योरिटी कंसर्न भी है जो देश की सिक्योरिटी के लिए थ्रेट हो सकते हैं। बीजीएमआई सर्वर्स अभी यूएस में है, लेकिन अथॉरिटीज चाहते हैं कि डेटा किसी और सर्वर पर ना ट्रांसफर हो। बीजीएमआई के फ्यूचर को लेकर एक मीटिंग इस वीक में होगी जिसमें क्राफ्टन एंड इंडियन गवर्नमेंट इस टॉपिक पर बात करेंगे। डेल्टा फोर्स ने हैवोक वारफ्रेम का न्यू गेम प्ले शोकेस किया है जो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इसमें हमें massive map, military vehicles, tanks and helicopter देखने को मिल रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज है फोर्टनाइट न्यू अपडेट की तरफ से। Fortnite chapter 5 season 2 Greek mythology पर बेस है जिसमें ग्रीक गॉड्स आए हैं और उनके साथ गेम में कुछ नए पावर्स भी ऐड हुए हैं जिसमें फ्लाइंग मैकेनिक्स भी है। गेम में नए POIs, Mount Olympus, Grim Gate, the Underworld और ब्राउलर्स बैटल ग्राउंड भी ऐड हुई है। कुछ नए वेपन्स और स्किन भी इस सीजन में गेम में ऐड हुई है। तो गाइज आज के इस वीडियो में हम यही रखते हैं, और भी कुछ न्यूज या कुछ भी नया गेम के बारे में जानकारी जैसे ही इंफो मिलती है तो भाई आपके लिए आपका भाई वीडियो बना देगा। तो नए होगे तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना और कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना कि आप कौन सा गेम खेलते हो और या कौन सा गेम का वेट कर रहे हो। तो चलो मैं मिलता हूँ आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।